हेलो दोस्तों स्वागत है आप सब का मोल्ट स्टाफ के एक और प्यारी सी वीडियो में और हमारे जीटीए फाइब के एक और दमागेदार केम प्ले में तो जैसा कि आप लोगों ने पिछले एपिसोड में यार देखा था कि हम लोग अपने मेंचन पर यहां पर वापस आ गये थे और लेमार भी हमारे साथ आया था तो लेमार अभी तो अपने ग़र चला गया है और अभी हम लोग जाएंगे बैनी के पास क्योंकि बैनी को हमें चोड़ना है एरपोर्ट पे अभी सुबा सुबा उसका फोन आया था उसने बोला कि भाई मैंने सारे काम कर लिये हैं अब मुझे एरपोर्ट पे छोड़ दे और मैं चला जाओंगा इंडिया के लिए तो वो इंडिया के लिए चला जाएगा और उसके बाद हमारी बुलैरो आजाएगी तो मुझे लगता है यार सबसे पहले ना हमें कहीं सर्विस टेशन पर चलना चाहिए प्रिकोज हमारी जो गाड़ी है वो बहुत बेकार हो चुकी है देख सकते हो आप लोग बहुत बेकार हो चुकी हमारी गाड़ी तो छोड़ो यार देखो बैनी के ओफिस पे चलते है सीधा और बैनी के ओफिस की लोकेशन तो क्या लगानी है वो यहीं पे है उसका लोकेशन भी तो हम लोग पहुंचते हैं बैनी के ओफिस पे तो ये बैनी का ओफिस यार बहुत जल्दी आ गया तो एक बार चलते हैं उसके ओफिस पर और बाकी देखते हैं फिर चलके तो मैं उसको यहीं से पहले फोन कर लेता हूँ यार मुझे ऐसा लगता है तो भाई वो रहा बैनी चलो आतो गया आजा भाई बैठ चल तो चलो यार अब हम लोग चलते हैं एरपोर्ट पे इसको लेके तो मैं एरपोर्ट की लोकेशन लगा लेता हूँ फटा फट सबसे पहले तो तो यार मैंने एरपोर्ट का लोकेशन लगा लिया है और बैनी को हम लोगोंने पैसा दे दिया था पहले ही तो अब बैनी जाएगा और हमारी बुलेरो की डिलीवरी लेके आएगा और सबसे अच्छी चीज यह है यार कि माइकल ने एक प्लेन अरेंज करवाया है एक प्लेन था जो इंडिया के लिए जा रहा था तो उसका जो पाइलेट है उसका पता नहीं माइकल के साथ क्या चक्कर था क्या नहीं था बट अमारे लिए अच्छा यह हुआ कि माइकल ने वो अरेंज करवा दिया हमारे लिए तो एरपोर्ट यहां से ना बहुत नजदीक है तो मैं पहुंचता हूँ औरे भाई दो पॉल उड़ा दी है कोई बादनी आपसे बाते करने के चक्कर में दो पॉल उड़ा दी है मैंने तो हम लोग पहुंचते हैं यार और हमें जाना पड़ेगा नीचे से यहां उपर से नहीं हमें इसको ना नीचे वहाँ पर उसके पास लेके जाना है तो मैं यहां से चलता हूँ यहां से आई तिंक नीचे का रस्ता होगा हाई यह रा तो यहां से एक बार मैं नीचे चलता हूँ और एरपोर्ट पर चलके अंदर चलेंगे हम लोग डारेट सीधा कोई दिक्कत नहीं है तो चलते हैं नीचे अंदर और कहां आई चुके हैं वैसे भी हम और लेमार को हम लोगो ने उसके घर इसलिए भी बेज दिया था कि उसका अभी कुछ काम था अरे खोलो गई हाँ तो लेमार को हमने इसलिए बेज दिया था कि उस कि दिखता दो यह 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 या हाँ प्लेन तो यह यह बाई तो मैं एक बार चलता हूँ उसके पास यह रहा पाइलेट तो अपनी गाड़ी को यहां पर पार करते हैं साइड में आराम से और एवर बार करते हैं इस से कि यार हम लोगों ने इन से बात कर ली है और इस पाइलेट ने को पाइलेट को बोलके उसको प्लेन को भी यहां पर लगवा लिया है तो हम लोग वेट करेंगे इनका तो यह लोग यहां से चल दिये हैं और अभी हम लोग भी चल देते हैं तो चलो यार बैन ही तो चला गया और अभी हम लोग चलेंगे मुझे अभी अभी रिसेंटली एक information आई है बैलास गैंग से उन्होंने बोलाए कि कोई बहुत जरूरी information है तो हम लोग आपनों को मिलते हैं अगले एपिसोड में डारेक्ट बैलास गैंग के अड़े पे तो तब तक के लिए एंजिय थे वीडियो और एंजिय थे अगेम जब बैजाए